Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. Math riddle आपके सामने है, बड़े ध्यान से पढ़िए और करेक्ट आंसर जो आपको लगता है कमेंट बॉक्स में लिखिए। चलिए मिलकर पढ़ते हैं। What number am आई? मैं कौन सा नंबर हूं? कंडीशंस नीचे हैं। I am a two digit even number. मैं क्या हूं? Two digit even number हूं। पहले देखते हैं कि इन चारों ऑप्शंस में कौन इसको सेटिस्फाई करता है। ये तो चारों ही इवन डिजिट हैं, राइट? तो सभी इवन भी हैं, टू डिजिट्स भी हैं, तो पहली कंडीशन तो मेरी सभी फॉलो कर रहे हैं। सेकंड देखते हैं, I am a common multiple of three, four and six. Forty eight, क्या थ्री, फोर और सिक्स इनसे डिवाइड होता है? बिल्कुल। फोर्टी एट थ्री, फोर, सिक्स तीनों से डिवाइड होता है, इसलिए ए मेरा फाइनल आंसर हो सकता है, क्योंकि हम तो देखना चाह रहे हैं कि इनमें से कौन सी ऐसी वैल्यू है जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करती, ताकि मैं उसको तो क्रॉस कर दूं कि ये मेरा फाइनल आंसर नहीं हो सकता। अभी आप देखें थ्री, फोर और सिक्स, ये फिफ्टी सिक्स है ना, ये थ्री से डिवाइड नहीं होता, तो मैं बी को तो क्रॉस लगा देता हूं कि भैया ये तो मेरा आंसर हो ही नहीं सकता। लेकिन आगे देखूं ट्वेंटी फोर थ्री के टेबल में आएगा, बिल्कुल थ्री से डिवाइड होता है, फोर से भी डिवाइड होता है, सिक्स से भी होता है। थर्टी सिक्स को देखें तो ये भी थ्री से डिवाइड होता है, फोर से भी होता है, सिक्स से भी होता है। तो मेरी एक ऑप्शन कट गई है और ए, सी और डी में से मेरा एक आंसर होने वाला है। Third condition, I have total nine factors. अच्छा, वैसे एक शॉर्टकट बताऊं, नाइन factors मतलब ये जो नाइन है ये क्या है? ये ओड है ना, odd number ऑफ factors हैं। एक गेस वर्क कर सकते हो, जैसे forty eight, twenty four, thirty six, इन तीनों में से odd number ऑफ factors किसके होंगे, ये याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि जो perfect square होता है ना, जो perfect square होता है उसके नंबर ऑफ factors हमेशा ओड होते हैं। नाइन जरूरी नहीं है। अब ऐसे तो फोर है, perfect square है, उसके कोई नाइन थोड़ा होंगे factors, ओड जरूर होंगे। कैसे? जैसे मैंने अभी फोर की बात की आपके साथ, तो फोर के factors क्या हैं? factors मतलब कौन-कौन से ऐसे numbers हैं जो फोर को डिवाइड करते हैं। जैसे कि अब फोर वन से डिवाइड होता है, टू से डिवाइड होता है और फोर से डिवाइड होता है।
तो फोर मेरा perfect square तो है ही, इसके नंबर ऑफ factors कितने हुए? थ्री, राइट, और थ्री क्या है? ओड है। तो ये रूल याद रखिएगा, इन तीनों में से perfect square कौन सा है? थर्टी सिक्स, यानी कि थर्टी सिक्स के जो factors हैं वो ओड होंगे, और यहां पर मेरे पास ओड ही तो गिवन है, इसलिए इसका आंसर डी ऑप्शन होगा। स्पीडली करना हो तो बस ऐसे कर सकते हैं। हाँ, अब नाइन है, ये हम लिख के देखना चाहें तो बिल्कुल लिख के देख सकते हैं। मैं यहां पर नंबर लिख रहा हूं, थर्टी सिक्स वन से डिवाइड होगा, बिल्कुल होगा, टू से डिवाइड होगा, थ्री से डिवाइड होगा, फोर से होगा, सिक्स से डिवाइड होगा, राइट, उसके बाद नाइन से डिवाइड होगा, नाइन के बाद ट्वेल्व से डिवाइड होगा, राइट। कितने हो गए? One two three four five six seven, seven हो चुके हैं जी। ये एटीन से भी डिवाइड होगा, ये एट्थ हो गया, और नाइन्थ कौन सा होगा? थर्टी सिक्स खुद। तो ये देखो नाइन factors लिख लिए हमने, राइट। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.